नमस्कार, मैं हूं satyapal और आप देख रहे हैं CWB Hindi News। शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080। आज बैसाख माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि और दिन शुक्रवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 5 मई सन 2023। बैसाख पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा के रूप में भी मनाया जाता है। आइए सबसे पहले बढ़ते हैं दिन भर की सुर्खियों की तरफ। Haryana में अभी नहीं थमेगा बारिश का दौर, बताएंगे मौसम विभाग की ताजा अपडेट। गेस्ट टीचरों के लिए बड़ी खुशखबरी, Haryana सरकार ने बढ़ाया वेतनमान। Haryana में कोरोना से फिर मौत, चार महीने में 26 तोड़ चुके हैं दम, संक्रमण में गिरावट जारी। बहादुरगढ़ में टीकरी बॉर्डर पर जाम, दिल्ली पुलिस की थ्री लेयर बैरिकेडिंग, पहलवानों को समर्थन देने जा रहे लोगों को रोका गया। दिल्ली में पुलिस रेसलर्स झड़प पर बोले सीएम खट्टर, ये मामला Haryana से जुड़ा हुआ नहीं है, आरोपों में सच्चाई जांच का विषय। डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला 7 मई को नारनौल में गहली में जनसभा को करेंगे संबोधित, विकास कार्यों का होगा उद्घाटन, शिलान्यास, तैयारी हुई शुरू। KVS recruitment 2023 update, KVS TGT व पीजीटी इंटरव्यू के लिए एडमिट कार्ड हुए जारी। NEET UG 2023 update, admit card हुए जारी। 7 मई को दोपहर 2 बजे से एग्जाम होगा शुरू, उम्मीदवारों को 720 नंबरों के 180 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे। हिसार में पहलवानों को किसानों का समर्थन, टोल फ्री किए गए। वहीं जींद में पहलवानों के समर्थन में खटखट टोल फ्री किया गया। दिल्ली में पुलिस रोक रही है, मेट्रो का सहारा लेकर पहुंच रहे हैं नेता। केदारनाथ के रास्ते में ग्लेशियर टूटा, यात्रा रोकी गई। उत्तराखंड, हिमाचल और जम्मू कश्मीर में बर्फबारी। बंगाल की खाड़ी में 6 मई से चक्रवात का अलर्ट हुआ जारी। 5 मई यानी आज लगेगा साल का पहला चंद्र ग्रहण। साल का पहला चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण की तरह भारत में दिखाई नहीं देगा, इस वजह से इस ग्रहण का सूतक काल भी भारत में मान्य नहीं होगा। राजस्थान में नर्सिंग ऑफिसर के पदों पर वैकेंसी, 40 साल तक की उम्र में कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे। लास्ट डेट 4 जून 2023। Haryana में पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से 27 अप्रैल से लगातार मौसम परिवर्तनशील रहा है। इस दौरान पश्चिमी विक्षोभ तथा अरब सागर से आने वाली नमी की हवाओं के संयुक्त प्रभाव से 27 अप्रैल से लेकर 3 मई के दौरान राज्य के ज्यादातर क्षेत्रों में गरज व चमक के साथ हल्की से लेकर मध्यम बारिश दर्ज की गई है। विशेषकर दिन के तापमान में सामान्य से लगभग 10 डिग्री सेल्सियस तक गिरावट दर्ज की गई है। मौसम विभाग ने बताया कि पश्चिमी विक्षोभ के आंशिक प्रभाव से राज्य में 7 मई तक मौसम परिवर्तनशील बने रहने की संभावना है। 5 मई रात्रि से यानी आज से एक और पश्चिमी विक्षोभ के आने से छह व सात मई को राज्य के ज्यादातर क्षेत्रों में हवाओं व गरज चमक के साथ हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की जा सकती है। साथ ही कुछ एक स्थानों पर तेज बारिश की भी संभावना जताई गई है। इसके बाद यानी 8 मई से राज्य में मौसम आमतौर पर खुश्क रहेगा। Haryana सरकार ने स्कूलों में कार्यरत अतिथि अध्यापकों के वेतन में बढ़ोतरी की है। गेस्ट टीचर को अब 4% बढ़ा हुआ वेतन मिलेगा। बढ़ोतरी की दरें पहली जनवरी 2023 से लागू होंगी। सरकार ने नियमित कर्मचारियों की तर्ज पर अतिथि अध्यापकों के वेतन में वृद्धि की है। पिछले दिनों ही सरकार ने कर्मचारियों के महंगाई भत्ते यानी डीए में 4% इजाफा किया था। स्कूलों में 15,000 के लगभग गेस्ट टीचर कार्यरत हैं।
पंजाब से सतलुज यमुना लिंक यानी एसवाईएल का पानी न मिलने से निराश Haryana ने अब नए विकल्पों पर विचार करना प्रारंभ कर दिया है। उत्तर प्रदेश के बाद अब Haryana ने अपने पड़ोसी राज्य हिमाचल प्रदेश से सतलुज का पानी लेने का विकल्प तैयार किया है। इस विकल्प पर सड़सठ किलोमीटर का रूट प्लान तैयार हो गया है। इस रूट पर नहर बनाने में इस रूट पर नहर बनाने में चार हजार दो सौ करोड़ रुपए का खर्चा आएगा। अब बात हिमाचल प्रदेश के मुनाफे को लेकर अटक गई है। इसको लेकर जल्दी सुलझाने के लिए हिमाचल और Haryana के सचिव स्तर पर वार्ता की जाएगी। दक्षिण Haryana के लिए सतलुज का पानी मिलना बेहद जरूरी है। यहाँ के महेंद्रगढ़, रेवाड़ी व भिवानी जिलों में सिंचाई के लिए पानी की बहुत किल्लत है। Haryana में कोरोना संक्रमण से मौतों का सिलसिला जारी है। पंचकुला जिले में संक्रमण से एक मौत होने का मामला सामने आया है। जनवरी से लेकर अब तक कोरोना की नई लहर में राज्य में 26 मौतें हो चुकी हैं। अब तक राज्य में दस हजार सात सौ चालीस संक्रमितों की मौत हो चुकी है। हालांकि 10 दिनों में संक्रमण की रफ्तार में पिचहत्तर फीसदी तक की गिरावट भी देखने को मिली है। 24 घंटे की बात करें तो राज्य में छह हजार दो सौ उनासी सैंपलों की जाँच की गई है, जिनमें से दो सौ तैंतालीस लोगों में संक्रमण की पुष्टि होने का मामला सामने आया है। भारत में पहली बार केंद्र सरकार ने देश भर में स्थित जल स्रोतों की गणना की है। जल शक्ति मंत्रालय द्वारा पहली बार जारी water bodies first census report के अनुसार Haryana में कुल चौदह हजार आठ सौ अठानवे जल स्रोतों में से साठ फीसदी यानी आठ हजार सात सौ चौरानवे इस्तेमाल में हो रहे हैं, जबकि चालीस फीसदी यानी छह हजार एक सौ चार सूख चुके हैं। सबसे अच्छी स्थिति केंद्र शासित राज्य चंडीगढ़ की है। सिटी ब्यूटीफुल इकलौता है जहां पर सौ प्रतिशत जल स्रोत उपयोग में है। देश में सबसे अधिक जल स्रोत के रूप में तालाब यानी उनसठ दशमलव पाँच प्रतिशत है। इसके बाद टैंक पंद्रह दशमलव सात प्रतिशत है, जलाशय बारह दशमलव एक प्रतिशत, जल संरक्षण योजनाएं के तहत बने चेक डैम नौ दशमलव तीन प्रतिशत, झीलें शून्य दशमलव नौ प्रतिशत और अन्य दो दशमलव पाँच परसेंट है। सुप्रीम कोर्ट ने डब्ल्यूएफआई अध्यक्ष बृजभूषण के खिलाफ महिला रेसलर्स की याचिका की सुनवाई गुरुवार को बंद कर दी। अदालत ने कहा कि महिला रेसलर्स को सुरक्षा दी गई है। उनकी मांग बृजभूषण पर एफआईआर दर्ज करने की थी, जो पूरी हो चुकी है। अब कोई और मसला हो तो याचिकाकर्ता हाईकोर्ट या फिर निचली अदालत में जा सकते हैं। इस पर पहलवानों ने कहा कि हम कोर्ट के आदेश का सम्मान करते हैं, लेकिन हमारा प्रोटेस्ट जारी रहेगा। सुप्रीम कोर्ट का फैसला तब आया है जब जंतर मंतर पर धरना दे रहे पहलवानों और पुलिसकर्मियों के बीच झड़प हुई है। जंतर मंतर पर बुधवार देर रात हुई झड़प में पहलवान राकेश यादव और विनेश फोगाट के भाई दुष्यंत को चोटें आई हैं। दिल्ली पुलिस का कहना है कि रेसलर पर बल प्रयोग नहीं किया गया है। Haryana के जिले करनाल पहुंचे सीएम मनोहर लाल खट्टर ने सबसे पहले पार्टी कार्यालय कर्ण कमल का उद्घाटन किया। इसके बाद उन्होंने अनाज मंडी में राज्य स्तरीय गुरु गोरखनाथ स्मृति उत्सव में शिरकत की। सीएम ने कार्यक्रम के दौरान कई महत्वपूर्ण घोषणाएं की, जिनमें बाबा मस्तनाथ विश्वविद्यालय अस्तल बोहर रोहतक में गुरु गोरखनाथ के नाम पर एक रिसर्च चेयर की स्थापना, उनके नाम पर एक शैक्षणिक संस्थान का नामकरण शामिल है। पुरोहित कल्याण बोर्ड और गुरु गोरखनाथ की शिक्षाओं से छोटे बच्चों को अवगत कराने के उद्देश्य से स्कूली पाठ्यक्रम में गुरु गोरखनाथ की जीवनी और शिक्षाओं को शामिल करना आदि मुख्य रूप से रहा। मुख्यमंत्री ने आश्वासन दिया कि उनके द्वारा उठाई गई हर संभव मांग को पूरा किया जाएगा। अपने संबोधन में सीएम ने कहा कि हमारे संतों और महापुरुषों ने हमेशा सामाजिक कुरीतियों को दूर करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। आज भी उनकी शिक्षाओं की प्रासंगिकता है। इसलिए सरकार जनता के बीच सांप्रदायिक सद्भाव, शांति और संतों महापुरुषों की शिक्षाओं के संदेश को फैलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती रही है।
रेसलर्स की लड़ाई का असर दिल्ली के बाद अब Haryana में भी दिखेगा। आम आदमी पार्टी यानी आप रेसलर्स के समर्थन में Haryana भर में केंद्र और राज्य सरकार के विरोध में प्रदर्शन करेगी। आप नेता अनुराग ढांडा ने इसका ऐलान किया है। प्रदर्शन से पहले ढांडा दिल्ली पहुंच गए हैं, जहां उन्होंने इस पूरे मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से चर्चा कर आगे की रणनीति बनाई। अनुराग ढांडा ने ट्वीट कर लिखा कि हमारे खून में बहन बेटियों के आंसू बहाना नहीं है, आज Haryana इसका जोरदार जवाब देगा। Haryana के नारनौल के गांव गहली में 7 मई को जननायक जनता पार्टी यानी जेजेपी की सभा होगी। प्रदेश के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला इसमें कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। जजपा ने इसको लेकर तैयारी शुरू कर दी है। डिप्टी सीएम इस दौरान क्षेत्र में किए गए विकास कार्यों का शिलान्यास व उद्घाटन भी करेंगे। जननायक जनता पार्टी के जिला प्रवक्ता सिकंदर गहली ने बताया कि भाजपा जजपा गठबंधन सरकार प्रदेश में विकास कार्यों की राह पर तेजी से दौड़ रही है। इसमें महेंद्रगढ़ जिला भी अछूता नहीं रहा है। उन्होंने बताया कि महेंद्रगढ़ में मेडिकल कॉलेज, लॉजिस्टिक हब हो या फिर जिला में तीन तीन नेशनल हाईवे की एंट्री हो। हाल ही में अटेली क्षेत्र में सड़क रिपेयरिंग के लिए छियालीस दशमलव चार आठ करोड़ रुपए की राशि मंजूर की गई है। गांव में गलियों को पक्का करवाना हो या फिर पीडब्ल्यूडी व मार्केटिंग बोर्ड के अधीन आने वाली सड़कों के नवीनीकरण की बात हो, इस क्षेत्र में विकास कार्य का दौर निरंतर जारी रहा है। जनता उप मुख्यमंत्री श्री दुष्यंत चौटाला जी का आभार जताने के लिए गाँव गहली की जनसभा में उमड़ेगी। केदारनाथ के रास्ते में गुरुवार को ग्लेशियर टूट जाने की वजह से यात्रा को बीच में ही रोक देना पड़ा। केदारनाथ के अलावा उत्तराखंड, हिमाचल और जम्मू कश्मीर में बारिश के साथ ही कुछ एक स्थानों पर बर्फबारी दर्ज की गई है। मौसम विभाग ने बंगाल की खाड़ी के दक्षिणी पूर्व में 9 मई तक चक्रवात बनने की आशंका जताई है। चक्रवात के बंगाल के मध्य खाड़ी की ओर बढ़ने का अनुमान है। इससे 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल सकती है। चक्रवात का नाम मोचा होगा। यह नाम यमन ने लाल सागर की एक पोर्ट सिटी के नाम पर रखा है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो मार्च अप्रैल में चौदह बार वेस्टर्न डिस्टर्बेंस या यूं कहें कि पश्चिमी विक्षोभ एक्टिव हुए हैं। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी इलाकों में सर्दियों के मौसम में आने वाला एक तूफान है। वैज्ञानिकों ने कहा है कि अगर दो से चार दिनों में पारा बढ़कर 40 डिग्री सेल्सियस के पार नहीं पहुंचा तो उत्तर भारत में इस साल मानसून लेट होने के साथ ही कमजोर भी पड़ सकता है। जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी नई दिल्ली ने कई नॉन टीचिंग पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। जो भी इन पदों के लिए इच्छुक हैं वह अपना आवेदन भेज सकता है। महिला व पुरुष दोनों वर्गों के उम्मीदवार अपने आवेदन भेज सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि 31 मई 2023 तय की गई है। मल्टीटास्किंग स्टाफ के उम्मीदवार दसवीं पास होने चाहिए तो वहीं एलडीसी उम्मीदवार स्नातक पास होने चाहिए तथा अंग्रेजी टाइप में उनकी गति 35 शब्द प्रति मिनट तथा उन्हें कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए। वहीं लैब अटेंडेंट के पदों के लिए बात करें तो आवेदक विज्ञान विषय सहित दसवीं या फिर बारहवीं पास होने चाहिए। आयु सीमा 18 वर्ष से लेकर 40 वर्ष निर्धारित की गई है। कुल एक सौ छिहत्तर पदों पर भर्ती की जाएगी। इन पदों के लिए उम्मीदवारों को ऑफलाइन आवेदन करने होंगे। अधिक जानकारी के लिए आधिकारिक विज्ञापन जरूर देख लें।
Haryana के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने अपने जनसंवाद कार्यक्रम के तहत कुरुक्षेत्र दौरे पर एक बड़ी घोषणा की है। बता दें कि सड़कों पर घूमते बेसहारा गोवंश एक बहुत बड़ी समस्या बन चुकी है और जिनकी वजह से आए दिन प्रदेश में हजारों सड़क दुर्घटनाएं घट जाती हैं, जिसमें सैकड़ों लोगों की जान चली जाती है और कई लोगों को गंभीर चोटों से उम्र भर जूझना पड़ता है। ऐसे में इस तरह के हादसों से जूझने वाले लोगों को प्रदेश सरकार ने बड़ी राहत देते हुए एक बड़ा फैसला लिया है। सीएम मनोहर लाल खट्टर ने घोषणा करते हुए कहा है कि किसी भी बेसहारा पशु के कारण या हमले या उसकी चोट के कारण दुर्घटना में किसी भी व्यक्ति की मौत हो जाती है तो प्रदेश सरकार मृतक के परिवार को पांच लाख रुपए की आर्थिक मदद देगी। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि बेसहारा पशुओं को सड़कों से हटाकर गौशालाओं में भेजा जा रहा है। ऐसे पशुओं को रखने वाली गौशालाओं के लिए भी विशेष फंड जारी किया जा रहा है। Haryana में अपराधियों के कमर तोड़ने के लिए Haryana पुलिस ने अपनी रणनीति बदली है। विभिन्न अपराधों में शामिल बदमाशों और उनके मददगारों पर नकेल कसने के लिए पुलिस ने नया एक्शन प्लान तैयार किया है। अब पुलिस पूरे प्रदेश में एक साथ चुनाव प्रचार करने के बजाय क्षेत्रवार बदमाशों पर कार्रवाई करेगी। भारी पुलिस बल के साथ अपराध के विभिन्न क्षेत्रों को चिन्हित कर अपराधियों की घेराबंदी की जाएगी ताकि कोई भी अपराधी किसी भी परिस्थिति में बच न सके। इसकी शुरुआत पिछले हफ्ते मेवात में साइबर अपराधियों के खिलाफ अभियान से हुई है। इस विशेष अभियान में बड़ी संख्या में साइबर ठगों की गिरफ्तारी पर पुलिस के आला अधिकारियों ने भी संतोष जताया है। आगे भी इसी तरह की कार्रवाई Haryana पुलिस के द्वारा पूरे Haryana प्रदेश में की जाएगी। यदि आप भी इन दिनों एक नया स्मार्टफोन या फिर टीवी खरीदने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आपके लिए आज की यह खबर अहम होने वाली है। आज Flipkart big saving day sale शुरू हो चुकी है। इस सेल में आपको काफी आकर्षक ऑफर मिलेंगे। यह सेल बीती रात 12 बजे शुरू हो चुकी है, जिसमें आपको बैंक ऑफर, डिस्काउंट और दूसरे कई अन्य बेनिफिट्स भी मिलने वाले हैं। इस सेल में खासतौर पर स्मार्टफोन पर ज्यादा डिस्काउंट दिया जाएगा। आप आईफोन तेरह को भी काफी सस्ते दामों में खरीद पाएंगे। इसके अलावा सैमसंग, ओप्पो आदि कंपनियों के स्मार्टफोन पर भी आपको बम्पर डिस्काउंट ऑफर किया जाएगा। फ्लिपकार्ट सेल में Poco X five Pro five G को आप महज बीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में खरीद पाएंगे। वहीं Redmi Note twelve Pro five G को इक्कीस हजार सात सौ उनचास रुपए में आप स्मार्टफोन अपने घर पर ला सकते हैं। वहीं स्मार्टफोन के साथ साथ आप पिछहत्तर परसेंट तक के डिस्काउंट पर टीवी और दूसरे होम अप्लायंसेज भी अपने घर पर ला सकते हैं। यदि आप एसी खरीदने का प्लानिंग कर रहे हैं तो अभी इस सेल में आपको एक बेहतरीन डील मिलने वाली है। शेयर बाजार में तेजी देखने को मिली है। ये 555 अंक चढ़कर इकसठ हजार सात सौ उनचास के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी में भी एक सौ पैंसठ अंकों की तेजी दिखाई दी। ये अठारह हजार दो सौ पचपन के स्तर पर बंद हुआ। बाजार को मेटल और सरकारी बैंकों के शेयरों से सपोर्ट मिला। सेंसेक्स के 30 शेयरों में से 21 में बढ़त और 9 में गिरावट देखी गई। सराफा बाजार की बात करें तो सराफा बाजार में सोने व चांदी की कीमतों में तेजी दिखाई दी है। सराफा बाजार में 22 कैरेट सोने की कीमत छप्पन हजार तीन सौ तिरानवे रुपए पहुंच गई है। चांदी की कीमत में शानदार तेजी देखने को मिली है। ये एक हजार सतहत्तर रुपए महंगी होकर छिहत्तर हजार तीन सौ उनसठ रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई। वहीं एक डॉलर का रेट इक्यासी रुपए बहत्तर पैसे के स्तर पर पहुंच गया है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए Haryana का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार।